हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि हम चैनल Upchar Nuskhe में रोज़ एक लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब कर लें। आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से आपकी हथेली की career line देखकर बताएंगे कि आपके लिए कौन सा फील्ड बेहतर है और आप कौन से फील्ड में अपना करियर बना सकते हैं। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि हमारे जीवन में हस्तरेखा का काफ़ी महत्व है। हमारी हथेली में कई सारी रेखाएँ होती हैं, जिसमें से एक रेखा करियर या भाग्य रेखा होती है। हम सभी लोग अपने करियर को लेकर काफ़ी डिस्टर्ब रहते हैं और सोचते हैं कि हम किस फील्ड को लेकर आगे बढ़ें या हमें कौन से फील्ड में सफलता मिलेगी, सरकारी या प्राइवेट। दोस्तों, हम यहाँ पर आपको आपकी हथेली की career line देखकर बताएंगे कि आप कैसी नौकरी में सक्सेस हो सकते हैं। हम सभी के लिए हमारा करियर बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। हमारा करियर कैसा होगा ये जान पाना थोड़ा मुश्किल ज़रूर होता है, परंतु नामुमकिन नहीं, क्योंकि हथेली की लकीरों को देखकर भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हमारी सरकारी नौकरी लगेगी या प्राइवेट नौकरी लगेगी या फिर हमारा खुद का कोई बिजनेस होगा। करियर या नौकरी लाइन, जिसे अधिकतर लोग भाग्य रेखा के नाम से भी जानते हैं, यही वह लाइन है जिससे आपके करियर और नौकरी के बारे में जाना जा सकता है। तो अब बात करते हैं हमारी हथेली में स्थित करियर रेखा की, जिससे हम जान सकते हैं कि हम कौन से फील्ड में अपना करियर बना सकते हैं। दोस्तों, यदि आपकी हथेली में उच्च पद योग बन रहा है तो आपकी कोई हाई पोजीशन जॉब लग सकती है। स्त्री हो या पुरुष, जिनके हाथ में सूर्य रेखा मस्तक रेखा से मिलती है और गुरु पर्वत पर चतुष्कोण बनाती हो, ऐसे लोग जीवन में उच्च पद प्राप्त कर सकते हैं। हम में से कई लोग आईएएस, पीसीएस जॉब पाना चाहते हैं। तो दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि आपकी हथेली में वे कौन से योग हैं जो आपको आईएएस या पीसीएस बना सकते हैं। जिनके हाथ में सूर्य पर्वत और गुरु पर्वत उभरे हुए हों, शनि पर्वत पर त्रिशूल का निशान हो, और जिन लोगों की भाग्य रेखा हथेली के बीच से शुरू होकर एक शाखा गुरु पर्वत और एक शाखा सूर्य पर्वत को जाती है, ऐसे लोगों के जीवन में पीसीएस, आईएएस बनने के योग बहुत अधिक होते हैं। कई विद्यार्थियों का सपना पायलट बनने का होता है, क्योंकि पायलट बनने के लिए हमें कोई हाई डिग्री की ज़रूरत नहीं पड़ती। दोस्तों, यदि आपकी हथेली में यह योग बन रहे हो तो आपको पायलट बनने से कोई नहीं रोक सकता। जिन लोगों की हथेली में चंद्र रेखा जीवन रेखा के बराबर होती है और जिन लोगों का बुध पर्वत और गुरु पर्वत ऊंचा हो, तो ऐसे लोगों के पायलट बनने के योग बहुत अधिक होते हैं। वकील बनने के सपने को पूरा कर पाना कोई आसान काम नहीं होता। यदि आप वकील बनना चाहते हैं तो आप अपनी हथेली में बन रहे योग को देखकर जान सकते हैं कि आपकी हथेली में वकील बनने के योग बन रहे हैं या नहीं। ऐसे जातक जिनकी हथेली में शनि रेखा और गुरु रेखा पूरी होती है और साथ ही चमकदार व डार्क होती है, ऐसे लोगों के जीवन में वकील बनने के योग बहुत अधिक बढ़ जाते हैं। पुलिस सेवक बनने का सपना भी कई विद्यार्थियों का होता है। इसके लिए विद्यार्थी टेंथ या ट्वेल्थ क्लास के बाद ही कोचिंग लगाना स्टार्ट कर देते हैं।
दोस्तों, यदि आपकी हथेली में यह योग बन रहे हैं तो आप अपने पुलिस सेवक बनने के सपने को पूरा कर सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि जिन लोगों की हथेली में मंगल पर्वत और सूर्य पर्वत पर कोई रेखा ना छुए तो ऐसे लोग जीवन में पुलिस की सेवा में जा सकते हैं। आजकल कई गर्ल्स नर्स या सेविका बनना चाहती हैं। तो दोस्तों, अब बताते हैं कि नर्स व सेविका बनने के वे कौन से योग हैं जो आपको नर्स या सेविका बनने में मददगार सिद्ध हो सकते हैं। जिन लड़कियों की कलाई गोल होती है, हाथ लंबे व सुंदर होते हैं और साथ ही बुध पर्वत पर खड़ी रेखाएं होती हैं, ऐसी लड़कियों के नर्स व सेविका बनने के योग प्रबल होते हैं। अतः यह अपने नर्स या सेविका बनने के सपने को पूरा कर पाते हैं। यदि आपकी हथेली में यह योग बन रहे हो तो आप ड्राइवर पोस्ट प्राप्त कर सकते हैं। जिनकी हथेलियाँ वर्गाकार होती हैं, नाखून लंबे होते हैं और चंद्र पर्वत उठा हुआ होता है। इसके अलावा हथेली की सूर्य रेखा हृदय रेखा को छूती हो, ऐसे लोगों के जीवन में ड्राइवर बनने के योग होते हैं। अतः यह अपने ड्राइवर बनने के सपने को पूरा कर पाते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा बताई गई यह सभी बातें पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।